हेलो my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल current study पर स्वागत है। दोस्तों आज आपके लिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, चूँकि ये बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का इस वीडियो के माध्यम से आपको डिटेल में सभी चैप्टर्स बताने वाला हूँ। और एक बात कहना चाहूँगा, आप किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट हैं, अर्थात आप इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल किसी ब्रांच के हैं, अगर आपके आपके सब्जेक्ट में अगर इलेक्ट्रिकल से संबंधित कोई भी सब्जेक्ट है तो यह वीडियो जो आपके लिए अपलोड किया जाएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में तो आपको मैं सिलेबस बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का बता रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बताना चाहिए इस वीडियो में आपको बी डबल ई का फुल सिलेबस, सिलेबस का मतलब आप समझ रहे हैं, मतलब जो आपके चैप्टर्स हैं उनके अंदर जो चैप्टर्स हैं उनको, ये हमारे ब्लॉग का यहाँ पर देख रहे हैं दोस्त, ये ब्लॉग के माध्यम से जैसा कि हम आपको लिंक प्रोवाइड करते हैं जिसके माध्यम से आप सभी इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं, तो इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए इसका वीडियो जो होगा ये PDF में आप डाउनलोड कर सकेंगे। जो आपका बी डबल ई का सिलेबस है, सिलेबस का मतलब आपको हम बता रहे हैं कि जो आपका सिलेबस का चैप्टर्स होता है उसके अंदर आपको कौन-कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है, टॉपिक जो होते हैं उनको कौन-कौन सा पढ़ना है, ठीक है। एक बात कहना चाहेंगे फिर से आपको, जो किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट है, अगर आपका इलेक्ट्रिकल से संबंधित कोई भी आपकी इसमें बुक लगी हुई है तो ये जो बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट में आपको वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा ये सभी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी को मिलकर इस वीडियो को देखना है और शेयर करना है, जिससे सभी जो ब्रांच के स्टूडेंट है उनको ये मिल सके। चूँकि आपका सिलेबस मिलता जुलता है, बस आपको मैं इस आने वाले वीडियो में डिक्लेयर कर दूंगा कि आपको जैसे आपका मैकेनिकल है तो उसमें हो सकता है आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग फर्स्ट या अदर ब्रांच में है, तो इसी प्रकार आपके बुक्स लगी हुई है, ठीक है। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं, मैं आपके सभी चैप्टर्स को इंक्लूड करूंगा। और इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए तो खास तौर ये बी, बी डबल ई आपके लिए है ही, आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है। तो आइए हम बात कर लेते हैं इसके कैसे क्या सिलेबस है और इसके डिटेल्स में कैसे आपको PDF में मिलेगा। देखिए इसका लिंक आपको हमारे ब्लॉग का डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको नीचे इस प्रकार आना है, जैसे हम यहाँ पर नीचे आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर क्लियर दिख रहा है दोस्त, यहाँ पर सभी के हमने ब्लॉग लिख दिया है, जैसे कि आपको सेकंड सेमेस्टर की क्लासेस कब से आपके कॉलेज में चल रही है ये तो आपको पता ही, क्या आपका टाइमिंग होगा, कब आपका रजिस्ट्रेशन होगा, सब कुछ हमने इस वीडियो के माध्यम से जो ब्लॉग लिखा है इसके माध्यम से आपको हमने बताया है। इसमें बताया है सेकंड सेमेस्टर को जो ऑल सेमेस्टर का सिलेबस है सभी ब्रांच के स्टूडेंट का हमने अपलोड किया है, तो आप ऐसे चेकआउट कर सकते हैं। बात आती है और यहाँ पर नीचे हमने आपको मैथमेटिक्स का PDF भी प्रोवाइड कराया है। और ये आपका एंट्रेंस एग्जाम के अगर आपके दोस्त भाई हैं जो तैयारी करना चाहते हैं तो कैसे एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करें उससे सभी जानकारी यहाँ पर आपको दी गई है, ठीक है। और सब कुछ मैंने यहाँ पर फिजिक्स की तैयारी कैसे करें सब कुछ हमने बताया है, ये सब समय समय पर आपको बताते रहेंगे। बात कर लेते हैं आपसे बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की। तो पहला जो आपको पोस्ट मिलेगा यही आपको दिख रहा है, इसी पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर क्या करना है, इसी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका एक ओपन होगा, दूसरा इंटरफेस दिखेगा। ठीक है, देखिए ओपन हो चुका है। देखिए जब ये ओपन होगा तो आपको नीचे जाना है। ठीक है, नीचे आप जाएंगे तो आपको बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सिलेबस और प्रैक्टिकल्स सभी यहाँ पर मिल जाएंगे। जैसा कि हमने यहाँ पर ब्लॉग के माध्यम से लिखा है कि दोस्तों सेमेस्टर एग्जाम में इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट अति महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है। ठीक है, इसी प्रकार यह सब्जेक्ट को विधिवत पूर्वक से पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सभी चैप्टर्स को बेहद अच्छे तरीके से समझना है। ठीक है, उसके माध्यम से हम इसी पोस्ट के माध्यम से आपको डिटेल में सभी चैप्टर्स बताए हैं और PDF भी दिए हैं। और अदर ब्रांच के फिर से स्टूडेंट को कह रहे हैं, आपको घबराने की जरूरत नहीं है, जो भी आपके इलेक्ट्रिकल ब्रांच से संबंधित जो बुक्स लगी हुई है उन सभी को पढ़ाया जाएगा, लेकिन आपको बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को जो वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा उसमें आपको बताया जाएगा। और हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट कमेंट करके बताएं क्या मैं बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की क्लासेस शुरू करूं या नहीं। अभी आप हमें अगर वीडियो देख रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट प्लीज़ कमेंट आप जरूर करिएगा, क्योंकि मैं देखना चाहता हूं आपका जितना अच्छा रिस्पांस रहेगा उसी प्रकार आपकी क्लासेस स्टार्ट करूं। क्योंकि मैं बहुत ही मेहनत के साथ आपको एक एक पॉइंट समझाऊंगा जिससे आपको जीरो से एडवांस की मैं बात करता हूं दोस्तों। जीरो से एडवांस मतलब रजिस्टेंस करंट से लेकर आपको एसी सर्किट का कोई भी नेटवर्क का क्वेश्चन आ जाएगा, आप आसानी से लगा सकेंगे। ठीक है, तो मैं हाई लेवल तक के आपको क्वेश्चन लगाने की कोशिश पूरी करूंगा। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को शेयर कर देना है अपने दोस्तों को जो भी सेकंड सेमेस्टर में इस बार है। ठीक है, तो उनको ध्यान से देखिए, किसी भी ब्रांच के स्टूडेंट है उनको शेयर कर दीजिए, क्योंकि सभी के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। देखिए बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स की बात करें, इंजीनियरिंग की बात करें तो बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के चैप्टर्स में पहला आपका आता है डीसी सर्किट। क्या है? DC circuit. दूसरा चैप्टर है डीसी सर्किट थ्योरम, जिसमें आपका नॉर्टन थ्योरम, थेवेनिन थ्योरम, ऐसे ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा दोस्त कि आप कभी भूलेंगे नहीं। एक ही ट्रिक्स में सभी क्वेश्चन सॉल्व, चूंकि ये आपका क्वेश्चन जो होता है पाँच नंबर से दस नंबर का एक क्वेश्चन डीसी सर्किट थ्योरम से ही आता है। ठीक है, तो ये हम आपको ये नहीं पढ़ाएंगे कि आपको पाँच नंबर दस नंबर का आता है तो इस टॉपिक्स को आप ज़्यादा पढ़ें। मैं आपको उस लेवल तक पढ़ाऊंगा कि आपको आगे फ्यूचर में भी आपको बी डबल ई जब आप पढ़ेंगे तो एक बार पढ़ने पर आपको सभी ये पॉइंट्स याद आ जाएंगे, चूँकि B double E electrical branch के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ठीक उसी प्रकार आपका अगर बात करें तो मैकेनिक्स की, तो अगर मैकेनिक्स है तो अदर ब्रांच के लिए मैकेनिक्स इस बार भी है, तो उनको क्या करना है कि उनके लिए भी वीडियो प्रोवाइड कराई जाएगी। जैसे ही आपका बी डबल ई होता है आप भी हमें कमेंट कर सकते हैं मैकेनिक्स के लिए ज़्यादा से ज़्यादा। मैं कोशिश करूँगा, थोड़ा बिजी चल रहा था दोस्त इसलिए आपके लिए वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड नहीं, मैथमेटिक्स की ओनली चल रही थी अभी, बहुत ही जल्द आपको सबकी मिलेगी, आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं। हमने आपसे वादा किया है कि आपके सभी सिलेबस कंप्लीट और बेहतर तरीके से बेस्ट, जीरो से एडवांस की मैं बात कर रहा हूँ, बेहतर तरीके से आपको करा दूंगा। ठीक है, बिल्कुल आप घबराइए नहीं, मैं आपको पूरा पूरा समय आप पर दूंगा। यहाँ पर दोस्त डीसी सर्किट्स पहला हो गया, दूसरा डीसी सर्किट थ्योरम।
तीसरा चैप्टर है voltage and current source. Voltage और करंट सोर्स से रिलेटेड ये आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान से समझिएगा। इन सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाऊंगा, बिल्कुल आप घबराएं नहीं। तीसरा चैप्टर आता है दोस्तों इलेक्ट्रिक आता है तीसरा चैप्टर आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। क्या है चैप्टर? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। अगले चैप्टर्स की बात करें तो अगला चैप्टर है आपका बैटरीज। इसमें क्या होता है देखिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन में मतलब आपका मैग्नेटिक से रिलेटेड यहाँ पर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक, मतलब मैग्नेट से इलेक्ट्रिक कैसे बनती है, सब कुछ इंडक्शन से रिलेटेड यहाँ पर सभी, जैसे बाएं हाथ का नियम, दाएं हाथ का नियम, ये सभी होता है, ये सभी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, ठीक है। आगे दोस्त यहाँ पर बैटरी से भी रिलेटेड देखिए ये जो चैप्टर है दोस्तों बैटरी, हम आपको बताना चाहेंगे इस बार एसएससी जेई में ये बहुत क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं और आपको पता होना चाहिए एसएससी जेई बात करें या कोई भी बात करें इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए होता है कि 20 प्लस आपका एसएससी जेई में तो 20 प्लस क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। और अगर बात करें यूपीपीसीएल में भी आपके मैक्सिमम क्वेश्चन 20 से ज़्यादा इसमें से बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से मिलते हैं। और आगे आप जो भी बुक्स पढ़ेंगे, अगर आपकी बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग खराब है तो आप कोई भी बुक्स पढ़ते हैं सब बेकार है, ठीक है। इसलिए इलेक्ट्रिकल ब्रांच को फिर से मैं कहना चाहूँगा कि बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में अपनी जान लगा दें, अर्थात इतना बेहतर तरीके से पढ़ें कि आगे कोई भी चैप्टर में जो भी पढ़ें आप बेहतर पढ़ें, सिलेबस से हिसाब से पढ़ें, लेकिन थोड़ा हट के और पढ़ें, ठीक है, जिससे क्या हो डीप नॉलेज रखें, नॉलेज रखें, रट्टाफिकेशन बिल्कुल नहीं, ठीक है, नॉलेज रखना है आपको। देख लीजिए। और अदर ब्रांच के लिए बताना चाहूँगा, आपके रेलवे में जो बहुत सी वैकेंसी आती है दोस्त, जिसमें क्या होता है आपके इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल सभी ब्रांच के स्टूडेंट को वहाँ पर मतलब आपको क्वेश्चन जो दिए जाते हैं, अगर सिविल ब्रांच का लड़का है तो उसको वहाँ पर मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल के सभी क्वेश्चन को भी देखना पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है कि आपको सभी, अगर आपके इसीलिए दोस्तों क्या होता है सेमेस्टर एग्जाम जो होता है, सेमेस्टर एग्जाम में आपके सिविल में मैकेनिकल का, सिविल का, इलेक्ट्रिकल का रखा जाता है, और इलेक्ट्रिकल की बात करें तो उसमें मैकेनिकल और सिविल का रखा जाता है। क्यों रखा जाता है? इसलिए चूंकि आगे सेमेस्टर के एग्जाम के आगे दोस्तों जो फ्यूचर आपका है कि आप कोई एंट्रेंस एग्जाम मतलब कंपटीशन की तैयारी करते हैं या किसी कंपनी में जाते हैं, तो आपको पूरा पूरा नॉलेज सबके बीच थोड़ा थोड़ा सबका नॉलेज है। अपना तो कोर सब्जेक्ट पता होना चाहिए, अगर आप सिविल से हैं तो आपका सिविल का तो पूरा पता होना चाहिए, अदर ब्रांच के जैसे बी डबल ई आपका जैसे हो गया, इसका नॉलेज होना चाहिए, मतलब इलेक्ट्रिकल ब्रांच का और मैकेनिकल ब्रांच का, इलेक्ट्रॉनिक्स का, इसका सबका आपका थोड़ा थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। इसी, इसीलिए आपके सेमेस्टर सेमेस्टर में आपके लिए सिविल के लिए मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल बीच बीच में बुक्स आपको देखने को मिलती है, ठीक है। इसीलिए मैं आपसे समझा रहा हूँ कि आपको अच्छे से सभी टॉपिक्स को कंप्लीट समझना है। अगर आपको बेहतर तरीके से तैयारी करना है तो जुड़े रहें, मैं आपको टॉपिक वाइज बताता रहूँगा कि क्या कैसे आपको फ्यूचर में भी बेहतर तरीके से तैयारी कर, अगर प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में जाना चाहते हैं, क्या आपको करना है। अभी अभी आपको, अभी आपका सेकंड सेमेस्टर है, मैं आपको टिप्स तरीके देता रहूंगा क्या आपको कैसे तैयारी करते रहना है, ठीक है। तो दोस्त यहाँ पर क्या है कि ये इलेक्ट्रो मैग्नेटिक इंडक्शन हुआ, बैटरी हुआ, एसी फंडामेंटल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
इसी से आपका कोई भी कंपटीशन उसमें से लगभग आपको एसी से ही 8 से 10 क्वेश्चन इसी से पूछ लिया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है AC fundamental and AC circuits, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये चैप्टर्स हैं, इन चैप्टर्स को जैसा हमने आपको कहा कि इसको PDF में डाउनलोड करने के लिए इन सभी चैप्टर्स के, देखिए ये चैप्टर्स नहीं दोस्तों, ध्यान दीजिए, हम इन सभी चैप्टर्स की बात नहीं कर रहे हैं, इन चैप्टर्स की बात कर रहे हैं, लेकिन इनके चैप्टर्स के अंदर जो टॉपिक्स हैं, जैसे आपका यहाँ पर हमने आपको बताया ये आपका डीसी थ्योरम है, तो उसमें थेवेनिन है, नॉर्टन है, सुपरपोजिशन है, मैक्सिमम, ये सभी थ्योरम जितने भी हैं ये सभी के अंदर जो टॉपिक्स हैं इन सभी को आपको डाउनलोड करने के लिए क्या करना होगा, इस लिंक पर, किस लिंक पर दोस्त, जैसे ही आपको यहाँ पर दिया है PDF में डाउनलोड करें, इसी लिंक पर, इसी PDF में डाउनलोड करें पर क्लिक करेंगे तो आप जाएंगे वहां पर, आप PDF में इसको डाउनलोड करके रख सकते हैं और अपने दोस्तों को PDF मत शेयर करें, आप इसी पोस्ट को शेयर करें। आपको पोस्ट ये दिख रहा है, यहाँ पर शेयर का नीचे आपको मिल जाएगा, यहाँ पर देख रहे हैं दोस्त, ये आप कहीं से भी आप ट्विटर से कर सकते हैं, शेयर फेसबुक से कर सकते हैं, या आप यहाँ पर लिंक्डइन से, या आप कहीं से भी पिंटरेस्ट से कर सकते हैं। तो खासतौर आप वहाँ पर फेसबुक का ज़्यादा यूज करते हैं तो अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, जिससे आप व्हाट्सअप भी शेयर कर सकते हैं, तो कहीं से भी आप इसको शेयर कर सकते हैं या आप इसको डाउनलोड करके भेज सकते हैं। तो एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर ये पोस्ट आपको अच्छा लगे तो वहाँ पर एक प्यारा सा नीचे आप कमेंट भी कर सकते हैं, और किस टॉपिक पर आपको ये पोस्ट चाहिए हमें नीचे आप कमेंट करके बता दीजिएगा। लेकिन आपकी क्लासेस की बात आती है तो बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की क्लासेस कब से शुरू करें, सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि आप हमें कमेंट करके बताइए कि बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की क्लासेस कब से शुरू की जाए या अब से ही शुरू की जाए। ज़्यादा से ज़्यादा आपका कमेंट आना चाहिए। मैं चाहता हूं कि जितनी ज़्यादा स्टूडेंट यहां पर जुड़ेंगे वही बेहतर होगा। और अदर ब्रांच के मैं फिर से कह रहा हूं कि जो भी ब्रांच के स्टूडेंट हैं उनके अगर इलेक्ट्रिकल से संबंधित कोई भी बुक्स अगर आप फॉलो कर रहे हैं, कोई भी बुक्स आपको लगी है, तो प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ें, ठीक है। आप एक दो वीडियो देखें, समझें, आपके सिलेबस के हिसाब से मैं बताता जाऊंगा, बिल्कुल आप घबराइए नहीं। ये वीडियो आपको यहीं तक है दोस्त, आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर ये इस प्रकार इसको पढ़ सकते हैं और साथ में नीचे जाकर डिस्क्रिप्शन में ये लिंक जो आपको यहाँ पर ये लिंक मिलेगा, इसी लिंक पर क्लिक करके इसको PDF में डाउनलोड करके देख सकते हैं। क्लासेस के लिए कमेंट मत करिए, हम आपको क्लासेस शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर जरूर करें, प्लीज़ शेयर आप जरूर करिएगा अपने दोस्तों को। धन्यवाद।